दोस्तों 35 का रिचार्ज और आईसी चार्ज आप सभी से यह टेलीकॉम कंपनियां यानी कि Jio, airtel, Vodafone और idea और बहुत सारी कंपनियां आपसे 35 का रिचार्ज करवा रही थी और आईसी चार्ज ले रही है। तो दोस्तों यह सारी की सारी पैसे आप सरकार निकाल रही है और आपका कैसे सद रहा है 35 का रिचार्ज और आईसी चार्ज, तो चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं और सारा के सारा टोटल पैसे इन सभी कंपनी को कितना देना है। तो दोस्तों यहीं पे आप सभी को बताना चाहता हूं ताकि आपको मज़ा भी आ जाए। दोस्तों टोटल पैसे ही सारी टेलीकॉम कंपनियां के यानी कि airtel, Jio, Vodafone और Vodafone, वीडियोकॉन, सारी टेलीकॉम कंपनी को मिला करके टोटल बानवे हज़ार करोड़ रुपए देने हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा स्टेप बाई स्टेप आप सभी को बताने का कोशिश करूँगा और बताऊँगा इस वीडियो में, तो इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि आपका जो फालतू में पैंतीस रिचार्ज करवा रहे थे सभी कंपनियां और आईसी चार्ज ले रहा है, तो वह पैसे कैसे निकल रहा है और कैसे सरकार ले रही है, आपको कितना मज़ा आएगा इस वीडियो को देखने के बाद, सो आप सोच नहीं सकते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखते रहिए और कहीं भी स्किप ना कीजिएगा। दोस्तों शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और रेड बटन है वहां पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी भी दिख रहा होगा उसको भी दबा दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू कर... तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ कि 35 का रिचार्ज और iuc चार्ज कैसे आप सभी का सद रहा है और कैसे निकल रहा है इन सभी कंपनियों से। तो आप सभी को यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि बानवे हज़ार करोड़ रुपए हैं जो सारा टेलीकॉम कंपनियों को देना है। तो यहाँ पे दोस्तों सारा के सारा मतलब ब्याज सूद ब्याज जोड़ करके मतलब ये सारा मतलब इन सभी कंपनियों को सरकार को देना है। तो आप सभी को सबसे पहले यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ऐसी जो तीन कंपनी है तो उनको सबसे ज़्यादा पैसे पे करना है सरकार को। तो यहाँ पे मुख्य रूप से पहले तीन को ही बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे ज़्यादा रकम है वो है Vodafone, यानी कि Vodafone और idea जो मर्ज हुए थे तो वो दोनों कंपनी को मिला करके पैसे देने हैं, वो टोटल है इक्यावन हज़ार करोड़ रुपए। और वहीं पे airtel की बात करें तो तेईस हज़ार करोड़ रुपए है। और ठीक उसके बाद Jio की बात करें तो दोस्तों Jio को सिर्फ तेरह करोड़ रुपए देने हैं। तो दोस्तों यहाँ पे Vodafone और idea की हालत बहुत गंभीर है और दोस्तों इनकी कंपनी अब लड़खड़ा रही है, अब मतलब चलने की जो ताकत होती है वो ताकत भी कम हो गई है। और दोस्तों airtel भी थोड़ा थोड़ा पिस ही रहा है, लेकिन Jio अभी तंदुरुस्त है। तो आप सभी को मतलब बता दूं कि आपका जो 35 का रिचार्ज इन सभी कंपनियां ले रही थी वो कैसे निकल गई। लेकिन दोस्तों यहाँ पे Vodafone की हालत इतनी ख़राब है कि दोस्तों ये अपनी कंपनी कभी भी बंद करके इंडिया से पलायन कर सकती है। तो दोस्तों यह मतलब Vodafone है जो सरकार से यानी कि भारत सरकार से कुछ पैसे माफ़ करवाने की चक्कर में है, जिसे मतलब पैसे इनको माफ़ कर दिया जाए कुछ तो फिर से मतलब अपना कंपनी को अच्छा से चला सके। तो दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो सबसे नंबर वन पे है jio, उसके बाद है airtel, उसके बाद है Vodafone और idea आता है, उसके बाद ही कोई और आता है। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब इसके पैसे हैं जो बहुत ज़्यादा पैसे देने होंगे इन सभी कंपनियों को। तो दोस्तों आप सभी का मतलब पैंतीस का रिचार्ज है वह निकल गया कि नहीं निकल गया, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या आप मतलब खुश हैं ना इतने पैसे जब मतलब टेलीकॉम कंपनियां दे रही है और सरकार वसूल कर रही है? तो अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों पैंतीस का रिचार्ज जब आया था तो बहुत सारा लोग भी परेशान है और अभी तक परेशान है। और दोस्तों सोच रहे हैं कितना लोग ये पैंतीस का रिचार्ज है कब हटेगा भाई। लेकिन दोस्तों इंडिया में 5G लॉन्च होने वाली है, लेकिन सबसे पहले कौन ऐसी कंपनी है जो इंडिया में 5G लॉन्च करेगी, कौन सी ऐसी कंपनी है जो इंडिया में सबसे स्पीड वाला 5G internet इंडिया में लॉन्च करेगी? तो सबसे पहली बात आती है किसी की भी माइंड में jio, उसके बाद airtel. दोस्तों airtel का मतलब बहुत बजट मतलब खिसक गया है, यानी कि उसको भी बहुत ज़्यादा घाटा लग गई है सरकार की जो यह पैसे वसूल कर रही है इसकी वजह से। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि हमको भी लगता है कि सबसे पहले jio ही ऐसी कंपनी है जो इंडिया में 5G लॉन्च करेगी। और आप airtel के बारे में क्या सोचते हैं, 5G लाएगी कि नहीं ला पाएगी, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और 35 का रिचार्ज आपका सद रहा है कि नहीं, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और यह खुशखबरी अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा, व्हाट्सएप से फेसबुक से इस वीडियो को शेयर करते जाइए ताकि उनको भी पता चले कि ये उनका 35 का रिचार्ज कैसे निकल रहा है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, bye bye, see you, take care, धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा।